नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 20 अगस्त सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। रेलवे ने उत्तर पश्चिम सहित विभिन्न जोनल रेलवेज में सेफ्टी सहित अन्य विभागों की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है। रेलवे बोर्ड के डायरेक्टर विद्याधर शर्मा ने अठारह लोको पायलट के पद भरने के लिए आदेश जारी किए हैं। एआईआरएफ के सहायक महामंत्री मुकेश माथुर ने बताया कि पहले पाँच पदों पर भर्ती होनी थी, जिसका एआईआरएफ ने भी विरोध किया था। अब कुल अठारह पद भरे जाएंगे। यूनियन के जोनल कार्यकारी अध्यक्ष मुकेश चतुर्वेदी और मंडल अध्यक्ष के एस अहलावत ने बताया कि फेडरेशन ने रेलवे बोर्ड को रनिंग स्टाफ को रेस्ट नहीं मिलने, छुट्टी स्वीकृत नहीं होने का भी हवाला दिया था। जीएम अमिताभ और प्रिंसिपल सीपीओ प्रदीप सिंह सहित बोर्ड को परेशानी व्यक्त की थी। इस पर बोर्ड ने संज्ञान लेते हुए पदों को तीन गुना अधिक कर दिया है। इससे हजारों बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा। कोलकाता के सरकारी आरजी कर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में ट्रेनी महिला डॉक्टर के साथ बलात्कार और फिर उसकी हत्या के विरोध में देश के कई हिस्सों में कई दिनों से लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं। इस घटना के बाद राज्य की ममता सरकार विपक्ष के साथ साथ अपनों के निशाने पर भी हैं। रक्षाबंधन के दिन भी इस मुद्दे को लेकर दिल्ली में डॉक्टरों ने प्रदर्शन किया। वहीं इस रेप और हत्याकांड के बाद आरजी कर अस्पताल में हुए तोड़फोड़ के मामले में भी लगातार गिरफ्तारियां हो रही हैं। अभी तक कुल सैंतीस उपद्रवियों को अरेस्ट किया जा चुका है। कोलकाता रेप मर्डर केस में आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष लगातार चौथे दिन सीबीआई दफ्तर पहुंचे हैं। केंद्रीय जांच एजेंसी उनसे मामले में पूछताछ कर रही है। हरियाणा के करनाल में भाई को राखी बांधने जा रही महिला और उसके पति की सड़क हादसे में मौत हो गई। दोनों बाइक पर सवार थे। रॉन्ग साइड से आ रही तेज रफ्तार प्राइवेट बस ने उनकी बाइक को टक्कर मार दी। हादसे के बाद मृतकों के परिजनों ने बस के शीशे तोड़ दिए। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं बस व बाइक को कब्जे में लेकर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। मृतकों की पहचान 48 वर्षीय मंगा सिंह और उसकी 45 वर्षीय पत्नी मंजीत निवासी गांव बांसा के रूप में हुई है। मंगा के बेटे कथन शरणजीत ने बताया कि रक्षाबंधन के कारण माता-पिता तरावड़ी स्थित मामा के घर जा रहे थे। इसी बीच बांसा मोड़ के पास रॉन्ग साइड से आ रही तेज रफ्तार प्राइवेट बस ने माता-पिता को टक्कर मार दी। परिवार का आरोप है कि बस का ड्राइवर नशे में था। रक्षाबंधन पर घर में मातम पसर गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
पूरी दुनिया में सर्वाधिक सदस्य संख्या के बलबूते बीजेपी सबसे बड़ा सियासी दल है। इसी कीर्तिमान को बरकरार रखने के लिए बीजेपी फिर अभियान में जुट गई है। भाजपा अगले महीने देशव्यापी सदस्यता अभियान शुरू करने जा रही है। राजस्थान में एक करोड़ सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा गया। 20 अगस्त को प्रदेश बीजेपी ने अभियान को लेकर कार्यशाला रखी है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौर ने सदस्यता अभियान को लेकर पदाधिकारियों की बैठक ली। सदस्यता अभियान में बीजेपी की राजस्थान इकाई का पुराना ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है। पहले भी देश भर में राजस्थान इकाई ने सर्वाधिक लक्ष्य को छू रखा है। इस बार बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौर कीर्तिमान बनाना चाह रहे हैं। मदन राठौर ने तय किया है कि करीब बावन हजार बूथों में प्रत्येक पर 200 सदस्य बनाए जाएंगे और एक करोड़ का लक्ष्य अर्जित किया जा सके। शुद्ध आहार मिलावट पर वार अभियान के तहत छब्बीस हजार किलो घी स्किम्ड मिल्क पाउडर सीज किया गया है। चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर और एसीएस शुभ्रा सिंह के निर्देशन में यह कार्रवाई की गई है। संयुक्त आयुक्त डॉक्टर एस एन धोलपुरिया के नेतृत्व में केंद्रीय दल की जालोर पाली में ये कार्रवाई की गई है। जालोर में सिरे मंदिर रोड स्थित मैसर्स जय मां आशापुरी एजेंसी से एक हजार किलो घी का नमूना लेकर सीज किया गया। वहीं भीनमाल रोड भागले स्थित गजानंद मिल्क प्राइवेट लिमिटेड से लगभग चौरानवे सौ किलो घी सहित लगभग पंद्रह हजार किलो स्कीम्ड मिल्क पाउडर के नमूने को लेकर सीज किया है। पाली जिले में मैसर्स रतन रास एजेंसी से चार नमूने घी के एवं एक नमूना गरम मसाला पाउडर का लिया गया है, जहां करीब 600 किलो घी श्री वल्लभ घी को सीज किया गया। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण को लेकर सुप्रीम कोर्ट की ओर से दिए गए फैसले के विरोध में 21 अगस्त को प्रस्तावित भारत बंद को लेकर भजनलाल सरकार ने प्रशासन को अलर्ट मोड पर रहने के निर्देश दिए हैं। बंद के दौरान गड़बड़ी की आशंका को भांपते हुए गृह विभाग ने जयपुर, जोधपुर पुलिस कमिश्नर के अलावा तमाम जिलों के कलेक्टर और पुलिस अधीक्षकों को सर्कुलर जारी कर कानून व्यवस्था मजबूत रखने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कलेक्टर और एसपी को फील्ड में उतरकर अवांछित गतिविधियों पर नजर रखने को कहा गया है। हालांकि अभी तक राजस्थान में एससी एसटी वर्ग से जुड़े प्रमुख संगठनों ने सार्वजनिक रूप से बंद का कोई आह्वान नहीं किया है। सोशल मीडिया पर ही भारत बंद को लेकर प्रचार प्रसार चल रहा है। इसी वजह से एहतियातन गृह विभाग ने प्रशासन को अलर्ट मोड पर रहते हुए पूरी तैयारी रखने को कहा है। बीकानेर जिले के बीकानेर नापासर सड़क पर सड़क हादसे में दो जनों की मौत हो गई। यहां आवारा पशु सामने आने से कार सड़क पर पलट गई। हादसे में कार सवार नाबालिग समेत दो जनों की मौके पर ही मौत हो गई। नापासर थाना अधिकारी जसवीर ने बताया कि नापासर रोड पर रूपनाथ मंदिर के पास सड़क पर आवारा पशु बैठे थे। इसी दौरान वहां से निकली कार चपेट में आ गई। बीकानेर रोड पर स्थित रूपनाथ जी मंदिर के आसपास इन आवारा पशुओं से टक्कर खाकर कार पलट गई।
सड़क पर कई बार पलटते हुए किनारे जा गिरी। इस समय कार में चार युवक सवार थे, इनमें से दो की मौत हो गई, जिसमें 18 वर्षीय धर्मेंद्र जाट और 17 वर्षीय शिवकरण जाट ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। प्रदेश में फिलहाल बारिश का दौर थम गया है। राजस्थान के अधिकांश जगह मौसम साफ रहा, धूप खिली दिखाई दी। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार परिसंचरण तंत्र दक्षिण पश्चिमी राजस्थान व आसपास के पाकिस्तान क्षेत्र के ऊपर स्थित है। ऐसे में जोधपुर, बीकानेर संभाग के अधिकांश भागों में बारिश की गतिविधियों में कमी होने और दिन में धूप निकलने की संभावना है। वहीं जयपुर, अलवर, भरतपुर के कुछ इलाकों में मौसम बदला। मौसम में बदलाव और बादल छाने के साथ बारिश हुई। फिलहाल राजस्थान में अभी मौसम साफ रहने का अनुमान है। मौसम विभाग ने 22 अगस्त से मानसून फिर एक्टिव होने की संभावना जताई है। मानसून के दोबारा एक्टिव होने से 11 जिलों में बारिश का दौर शुरू होगा। पिछले 24 घंटे में अलवर, कोटा, सवाई माधोपुर, टोंक, दौसा, जयपुर ग्रामीण और भीलवाड़ा, राजसमंद के आसपास हल्की बारिश हुई। पंजाब के लुधियाना में कपड़ा व्यापारी के बेटे पर फायरिंग का मामला सामने आया है। यह घटना नगर निगम जॉन डी के पास हुई। व्यापारी का बेटा अपने दोस्तों के साथ कॉफी शॉप से घर लौट रहा था, तभी कुछ युवक उसकी बीएमडब्ल्यू कार के बगल में कार लेकर आए और गाली गलौज के बाद बदमाशों ने फायरिंग शुरू कर दी। कपड़ा व्यापारी के बेटे ने किसी तरह कार भगाकर हमलावरों से अपनी जान बचाई। सराभा नगर के कपड़ा व्यापारी संजीव भारद्वाज ने बताया कि बीती रात उनका बेटा गैरी भारद्वाज अपने दो दोस्तों के साथ घर लौट रहा था कि रास्ते में उनकी कार के बगल में एक कार ने पहले उन्हें टक्कर मारी और फिर फायरिंग शुरू कर दी। हमलावर सफेद रंग की ब्रेजा कार में आए थे। उन्होंने बताया कि कुछ समय पहले उसके बेटे के दोस्तों पर हमला हुआ था, उस केस में उनका बेटा भी गवाह है। उसे रंजिश में हमलावर आर्यन व दीपापुर उसे मारना चाहते हैं। थाना डिवीजन नंबर पाँच की पुलिस मामले की जांच कर रही है। जोधपुर जिले के सरदारपुरा में नेहरू पार्क के पास परिवार से नजदीकियां व भरोसा हासिल करने के बाद एक व्यक्ति ने बेचने के बहाने वृद्ध से 160 तोला सोने हीरे जड़ित पुश्तैनी व एंटीक आभूषण ऐंठ लिए। नेहरू पार्क के पास निवासी अट्ठासी वर्षीय जेठमल बाहेती ने दी रिपोर्ट में बताया कि मूलतः मथानिया हाल बीजीएस कॉलोनी निवासी मूल सिंह चारण पारिवारिक सदस्य जैसा था। वृद्धावस्था के चलते पीड़ित बच्चों में संपत्ति बंटवारा करना चाहता था। उसके पास पुश्तैनी व एंटीक जेवर थे। इस बारे में मूल सिंह को बताया तो वह एक सुनार लेकर आया और जेवर दिखाए। सुनार ने 160 तोला सोने व हीरे जड़ित पुश्तैनी जेवर जांच कर डेढ़ करोड़ रुपए कीमत लगाई। बाद में एक पॉइंट छह जीरो करोड़ रुपए में बेचने का निर्णय हुआ। जून 2023 में मूल सिंह जेवर बेचने के लिए गया। अगस्त 2024 तक जेवर बेचकर रुपए देने थे। बदले में मूल सिंह से एक पॉइंट छह जीरो करोड़ रुपए का चेक भी दिया। बाद में आरोपी ने जेवर व रुपए लौटाने से इनकार कर दिया।
फिरोजपुर में सीआईए स्टाफ ने जीरा से दो सगे भाइयों को करोड़ों रुपए के हेरोइन, एक देसी पिस्तौल, सात जिंदा कारतूस, 12 लाख रुपए की ड्रग मनी व इनोवा के साथ गिरफ्तार किया है। सब इंस्पेक्टर गुरचरण सिंह ने बताया कि वह पुलिस पार्टी के साथ गश्त के लिए अंडर ब्रिज फरीदकोट पर पहुंचे, तभी मुखबिर ने सूचना दी कि आरोपी विशाल उर्फ शैली के साथ सोनू निवासी बस्ती माछिया नजदीक चर्च जीरा जिला फिरोजपुर हेरोइन नशा बेचने का धंधा करते हैं। दोनों आरोपी सिल्वर रंग की इनोवा से आ रहे थे, जिसके बाद नाकाबंदी के दौरान दोनों आरोपियों को काबू किया गया। आरोपियों की कार की जांच के दौरान नशे के सामान और पिस्तौल मिली। आरोपियों के ऊपर थाना कुलगढ़ी में एनडीपीएस एक्ट के साथ आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर गिरफ्तार किया गया है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।